ये न्यूली इंट्रोड्यूस्ड चैप्टर है AFM में। लीजिंग क्या होता है, जैसे हम लोग कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर कोई कंपनी है जो प्लानिंग कर रही है कुछ एसेट्स लेने के लिए, फिक्स्ड एसेट्स लेने के लिए, बट उनके पास दो ऑप्शन है। एक तो या तो फाइनेंशियल फाइनेंशियली उतने साउंड नहीं है, जो चीज चाहिए होगी उसके लिए पैसे नहीं है, और अगर पैसे हैं तो वो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल नहीं लग रही है कि इतने दिन के लिए इस पर्टिकुलर चीज को लिया जाए। तो अब जैसे फिक्स्ड एसेट्स में बहुत सारे चीजें होते हैं, आप लैंड हो सकता है, ऑफिस हो सकते हैं, इक्विपमेंट हो सकते हैं, ये सारे फिक्स्ड एसेट्स में आते हैं। तो अब क्या है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर ये चीजों को खरीदती है, परचेज करती है, तो उसमें कॉस्ट ज्यादा लगेगा, एट ए टाइम बहुत सारा पैसा चाहिए होगा। लेकिन अगर लीज पे ले लेते हैं इस चीज को तो हो सकता है कि over the period of time हम लोग एक सिस्टमैटिक ढंग से साल में कुछ पैसा हर साल दे करके कर सकते हैं। तो लीज के कैलकुलेशन है, पहले जो लीज के होते थे वो ट्रेडिशनल मेथड थे। ट्रेडिशनल मेथड में वो दो तरह से अब कैटेगराइज किया गया था, एक ऑपरेटिंग लीज और दूसरा फाइनेंशियल लीज। लेकिन ये ट्रेडिशनल मेथड को जो अपना इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है 116, इसमें इसको चेंज कर दिया गया है। इसमें अच्छा, वो वाले जो आपके जो ऑपरेटिंग स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग लीज थे उसमें क्या होता था कि जो लीज के जो भी अमाउंट जाते थे वो स्टेट में इनकम स्टेटमेंट में दिखाया जाता था एज एक्सपेंस। लेकिन जो स्टैंडर्ड 116 है, जो आ, आ, हम लोगों का इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में जो modify in parallel to Indian financial international system है IFRS, international financial record standard, तो इसमें क्या है, उनके पैरेलली चलती है 116। तो इसमें क्या संशोधन किया गया, चेंजेस किया गया कि इसको अब इनकम स्टेटमेंट में नहीं दिखा करके हम लोग कहाँ दिखाएंगे, बैलेंस शीट में, एसेट्स में, लायबिलिटीज में दिखाएंगे। अब ये बैलेंस शीट में राइट टू यूज एसेट्स दिखाएंगे एसेट साइड में, और लायबिलिटी साइड में लायबिलिटीज दिखाएंगे, लायबिलिटी एसेट्स। ठीक है, तो ये चीजों को आगे हम लोग पढ़ेंगे। ये एक मैंने एक ब्रीफ बैकग्राउंड आपको बता दिया कि इसमें ये चीजें हैं। तो सबसे पहले आप देखो, देखो अगर कोई फर्म है जो ये सोच रहा है कि भाई एक कैपिटल चाहिए इन्वेस्टमेंट पर्पज से, इस इन्वेस्टमेंट के डिसीजन लिया कि कुछ एसेट्स चाहिए होगा, तो if there are a challenge, अगर मान लेते उनके पास कोई वो चीजें जो फाइनेंस है, वो जो कैपिटल है वो बिल्कुल मैनेज नहीं हो पा रहा है, तब वो क्या करते हैं, आ, सोचते हैं कि उस पर्टिकुलर फिक्स्ड एसेट्स को हम लोग लीज पे ले लें। तो if there are challenges in the securing the capital due to investor, sometime क्या होता है ना कि इन्वेस्टर मिलते ही नहीं है, इन्वेस्टर उस चीज में इन्वेस्ट करने को इंटरेस्टेड नहीं है, और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि प्राइस बहुत हाई लगता है कि नहीं एक लीज, लीजिंग एक अच्छा ऑप्शन है, क्यों नहीं इसको हम लोग यूज करें। तो एक ऑप्शन ये भी है। Leasing can reduce capital requirement while ensuring access to fixed assets. Capital requirement, अब कोई अगर पर्टिकुलर मशीन है 20 लाख के हैं, बट वो एक स्टार्टअप है, उसको चाहिए होगा वो मशीन, अब 20 लाख एट ए टाइम नहीं है, बट वो मशीन वो लीज पे ले सकता है। तो यहाँ पे lease, leasing and reduce capital requirement while ensuring access, हो सकता है ऐसा फिर से हो तो आप रिकनेक्ट कर लेना। तो sometime even without the capital constraint leasing might be more financially sensible than owning an assets. इसका मतलब ये हुआ कि कभी-कभी हम लोग जब कोई एसेट्स लेने के लिए सोचते हैं कि इसको लिया जाए, उनका यूजफुल लाइफ 5 इयर्स है, सपोज करो कि कोई एक मशीन है 50 लाख की और उसको लेने के लिए सोच रहे हैं जिसका यूजफुल लाइफ 5 इयर्स है और उससे जो प्रोडक्टिविटी आएगी वो काफी हद तक वो सही रहेगी। लेकिन जब इस ऑप्शन को हम लोग कंपेयर करते हैं कि क्यों नहीं इस पर्टिकुलर इक्विपमेंट को हम लोग लीज पे ले लें, तो वो ज्यादा बेनिफिशियल होती है। तो एट ए टाइम अगर हम 50 लाख इन्वेस्ट करें instead of investing those money, I mean that much of money at a particular time, I mean at present, should we go for a lease option? अभी हम लोग को कैश फ्लो थोड़ा सा देना पड़ेगा, तो ये एक ऑप्शन होता है। जैसे कैश फ्लो आपका रुकेगा नहीं, आप अपने 50 लाख अभी दे दिया, अगर कोई एसेट्स को लिया, फिक्स एसेट्स को लिया तो 50 लाख अभी दे दिया। अब उसको लेने से आपके पास क्या-क्या है, एक तो आपको डिप्रिसिएशन है, ठीक है, डिप्रिसिएशन है, उसमें डिप्रिसिएट करेगा उस over the period of time, उसके बाद उसका भी बुक जो वैल्यू है वो जीरो हो जाएगा। लेकिन अगर उसी को हम लोग लीज पे ले लेते हैं तो वो उस टेंशन से हम लोग बच जाएँगे और हम लोग को टैक्स बेनिफिट भी मिलेगा। आगे पढ़ते हैं हम लोग डिटेल से। तो sometimes even without the capital constraint leasing might be more financially sensible than owning an assets. Leasing offers another medium to long term finance option. Clear?
Next, meaning of lease. Lease का मतलब क्या होता है? देखो, lease is a contract where one party allows another party to use its property for a specified time on a agreed term. जैसे हम लोग क्या करते हैं, लीज पे लेते हैं, आ, ये जो है ये लीज पे आ, रेंट लेते हैं, रेंट, रेंटल इनकम हम लोग इसको काउंट करते हैं। सपोज करो लॉकर लेते हैं हम लोग, तो लॉकर के लिए क्या है, हायर परचेज है, लीज पे ही लेते हैं, वो एक तरह का लीज ही है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, लीज का मतलब क्या होगा, एक पार्टी जिसका एसेट्स है वो दूसरे पार्टी को अलाउ करती है कि आप मेरा एसेट्स यूज करो, बदले में आपको उसका रेंटल रेंट मुझे देना होगा, ठीक है। तो a lease is a contract where one party allows another to use its property for a specified time on agreed term. The owner of the property is the lessor. जो ओनर होता है, जो प्रॉपर्टी खरीदता है, ठीक है, जिसके, जिस जो मालिक होता है उसको हम लोग ओनर को क्या बोलते हैं, लेसर। एंड द यूजर जो यूज करने के लिए रेंट पे लेता है उसको बोलते हैं लेसी, ठीक है। The payment made for the using the property is term as a lease rental. इसको जो पेमेंट हम लोग देते हैं उसको बोलते हैं lease rental. Lease properties can range from land, buildings, animals to industrial equipment and other assets. सिर्फ ऐसा नहीं है कि लैंड और बिल्डिंग भी है, एनिमल को भी लीज पे लेते हैं हम लोग, ठीक है। अब जैसे मान लेते हैं रेस कोर्स है, वो बहुत सारे हॉर्सेस को तैयार करते हैं रेस कोर्सेज में, तो भाई अब लीज पे दे दो मुझे ये हॉर्सेस, मैं यूज करूँगा उसके बाद दे दूँगा, ये भी होते हैं, ठीक है। इंडस्ट्रियल है, ठीक है, लैंड, बिल्डिंग, बिल्डिंग्स के अलावा आपके पास इक्विपमेंट है और अदर एसेट्स भी है जिसको हम लोग लीज पे देते हैं। ये जो है अंडर इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 116 के अंडर में for the most leases, lease will recognise both and assets, right of use of assets and liabilities, lease liability on its balance sheet. पहले क्या होता था, पहले इसको हम लोग इनकम स्टेटमेंट में as a capital expense, expense में हम लोग नोट करते थे, लेकिन जब से 116 आया, अब ये right to use, R O U, right to use assets बन गया, जिसको हम लोग पहले ये इनकम, इनके ये बैलेंस शीट में मेंशन नहीं होता था, जो भी लीज एग्रीमेंट होता था, लीज का पे आउट होता था, वो बैलेंस शीट में नहीं होता था, लेकिन एज पर दिस स्टैंडर्ड अब ये बैलेंस शीट में आता है। बैलेंस शीट में असेट साइड पे ये लिखाता है राइट टू यूज, और लायबिलिटी साइड में क्या आता है, ये लीज लायबिलिटीज। क्लियर? चलो नेक्स्ट देखो, टाइप्स ऑफ लीज, बहुत सारे लीजेस हैं जो बेसिकली आपको बहुत सारे लीज, लीजेस आप जानते भी हैं। तो पहले हम लोग एक लेवरेज लीज को देख लें। लेवरेज का मतलब हम लोग ऑलरेडी जान चुके हैं। Lessor borrows money to purchase an assets and then lessees that assets to the lessee. इसमें क्या होता है कि कोई एक बंदा है, ये परचेज किया, ठीक है, lessor borrow money to purchase an assets and then, अब ये क्या हुआ, यहाँ एक बैंक है, सपोज करो इस बैंक से परचेज किया और इस बंदे को ये, ये वाला उठा करके दे दिया, ठीक है। ये मान लेते हैं कि इसने परचेज किया कोई इक्विपमेंट, बैंक से फाइनेंस कराया या किसी से खरीदा, तो ये ए है, ये क-, ये बैंक बी है और ये बंदा सी है, ठीक है। लेसर, लेसर ए है यहाँ, money purchaser and assets and then lesses the assets to the lessee. यहाँ पे लेसी क्या है, सी है। ये आते आगे आते हैं, lessor might borrow all the majority of the money to the buy assets. हो सकता है पूरा का पूरा पैसा वो अपने पॉकेट से ले करके दे दे, उसकी जरूरत नहीं पड़े। Ownership of the assets remain with the lessor. ये लेसी को अगर जब देता है इस वाले पर्टिकुलर टाइप में, तो ओनरशिप किसके पास रहता है, ओनर कौन रहेगा, ये ए ही रहेगा, ठीक है। Three parties involve, lessor, lessee and lender. ये जो लेंडर है ये लेंडर है, ठीक है। Lessee payment are divided between the debt servicing for the lender and the lessor. इसका मतलब है जब ये पेमेंट करेगा, सपोज करो कि इसका ईएमआई, ईएमआई सपोज करो टेन थाउजेंड है, ठीक है, ये टेन थाउजेंड है। इस टेन थाउजेंड में ये क्या करेगा, ये प्रिंसिपल अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट ये एट थाउजेंड है और इंटरेस्ट अमाउंट, इंटरेस्ट टू थाउजेंड है। ये ब्रेकआउट में करके देगा। इसको ये बोल रहा है कि lessor payment are divided between debt servicing, debt servicing for the lessor and the lender and the lessor, इन दोनों के बीच, इन दोनों के बीच। क्लियर? नेक्स्ट, अब आइए एक डोमेस्टिक जो बिल्कुल ही क्या क्या
सर ओनरशिप का वापस से बताएंगे? ओनरशिप का एक बार वापस से समझाएंगे क्या?
एक सेकंड, एक सेकंड, हम्म, क्या बोल रहे हैं? ओनरशिप कहां पर बताइए, बताइए कौन सा था, किस बात को जानना?
सर ओनरशिप क्यों और ले, लेसर के पास है, ना कि लेसी के पास।
देखो, जब हम कोई चीज किसी से लेते हैं, सपोज करो कि there is a agreement between me and Hemant, ठीक है, हेमंत को, हेमंत के पास कुछ एसेट्स है, सपोज करो एसेट्स है, ऑफिस एक है, मैं हेमंत से उसको लीज पे लेना चाहता हूँ, लेकिन वो जो ऑफिस है वो, वो चाहता है हेमंत कि मैं खरीद के दूं, मेरे पास है नहीं, बट उसने क्या किया, वो अपने बैंक से एसबीआई से वो परचेस कर लिया, इंटरेस्ट पे लेकर के परचेस कर लिया। अब वो परचेस कर करके हेमंत ने मुझे दे दिया। अब मुझे देने का मतलब है कि मैं यहाँ पे सी हूँ, हेमंत बी है, और यहाँ पे बैंक बी जो है वो एसबीआई है। जब उसने मुझे दे दिया दस साल के लिए, ठीक है आप दस साल के लिए यूज कीजिए, तो ownership will lying with the Hemant only, और मैं एज ए टेनेंट हूं, लेजी हूं। समझ में आई बात? तो ओनरशिप चेंज नहीं होता इसमें। क्लियर?
अ, सर लेसर का मतलब क्या होता है तो फिर यहाँ पे?
लेसर का मतलब है कि जिसने एसेट्स दिया यूज करने के लिए, जिसका एसेट्स है।
ओके, मतलब लेसी मतलब जो लीज पे ले रहा है वो लेसी हो गया, राइट?
हाँ, जो लीज पे ले रहा है वो लेसी हो गया, जो लीज पे दे रहा है उसको लेसर बोलते हैं।
ओके।
ठीक है। अब देखो एक डोमेस्टिक लीज होता है, तो डोमेस्टिक लीज में क्या होता है, इसमें सारे लोग इंडिया में ही रहने वाले डोमिसाइल्ड होते हैं, ऑल पार्टी, इसको डोमेस्टिक लीज कहते हैं। इंटरनेशनल में कोई एक पार्टी बाहर हो गया, इंडिया से बाहर हो गया, at least one party is not domicile in India, also known as a cross border lease. It can involve country risk. यहाँ पे कंट्री रिस्क भी है, मालूम हो रहा है कंट्री से मेरा अनबन है, आप ले लिया और उस कंट्री से अनबन हो गया। करेंसी रिस्क, वहां के करेंसी अचानक से डाउनफॉल हो गया या फिर अप्रिशिएट करने लगा बहुत ज्यादा, तो करेंसी रिस्क भी एसोसिएटेड रहता है इस टाइप के लीज के साथ। कैंसिलेबल लीज, कैंसिल जब चाहे आप कर सकते हैं, can be cancel based on the term in the lease agreement, pre premature आप कैंसिल कर सकते हैं। नॉन कैंसिलेबल लीज, आप उसको कैंसिल नहीं कर सकते, एक स्पेसिफिक टर्म रहेगा उसमें और एक, एक स्पेसिफिक टेन्योर रहेगा। वो अगर मान लेते हैं कि अगर वो ओकरेंस होता है, like occurrence of the a remote event, the lessor's permissions or the lessee entering into the new similar lease with the same lessor. अगर ये अगर ऐसा होता है तब वो कैंसिल हो सकता है।
अब आइए वेट लीज, ये क्या होता है? ये एसेट ऐसा होता है कि हेमंत ने कुछ यूज करने के लिए दिया मुझे कि आप लीज पे ले लो, और हेमंत ने अपने स्टाफ को साथ में भेजा कि जैसे हम, हम लोग शादी में जाते हैं, शादी में आ, जाते कॉफी पीते हैं, कॉफी पीते हैं ना, कॉफी स्टॉल लगा रहता है, जनरली लगा रहता है। तो कॉफी स्टॉल में क्या होता है, जो कॉफी मशीन में जो कॉफी बनती है उसमें उसका आदमी जो जिस कॉफी मशीन से वो लेते हैं तो उसका आदमी भी साथ में रहता है, उसका मटेरियल भी साथ में रहेगा और उसका आदमी ही बना करके देगा। जिसने शादी में हायर किया उस चीज को, उसको कोई मतलब नहीं है कि कॉफी का कितना पैकेट लगा, उसमें शुगर कितना लगा, कॉफी कितना लगा, इलेक्ट्रिसिटी वो देगा भले, बाकी उसका स्टाफ जो है साथ में रहेगा। तो ये वाले वेट वाले में भी वैसे ही होता है कि जो एसेट्स या इक्विपमेंट रहता है वो हैंडल, उसका इंश्योरेंस, मेंटेनेंस सब उस ओनर के लेसर करेगा। लेसर ड्राई में क्या करेगा? ड्राई में क्या होगा कि लेसर बोलेगा कि भाई ऐसा है, आपको मैंने दे दिया, अब आपका हेडेक मेरा हेडेक नहीं है, आप समझो। तो ड्राई वाले में क्या है कि लेसी रिस्पॉन्सिबल रहेगा, इसमें क्या है लेसर, और इसमें lessee is responsible for all the operation, insurance, maintenance etcetera of the leased equipment. Clear? Sale and lease back transaction. अब देखो ये क्या हुआ कि sale and lease back transaction. अब ऐसे समझो कि कोई एक पर्टिकुलर एसेट्स है, ठीक है, और इट बिलोंग्स टू, सपोज करो कि हार्दिक है, हार्दिक से बिलोंग करता है, ठीक है, और इसकी कीमत है मान लेते हैं वन सी आर, ठीक है। हार्दिक ने क्या किया, ये अपने इस प्रॉपर्टी को हेमंत को दे दिया, बोला भाई आप तुम खरीद लो इसको, ठीक है। हेमंत ने वन सी आर में इसको परचेज कर लिया, ठीक है। अब क्या हुआ कि जब ये हेमंत को ले लिए ना ये, तो बोले इस प्रॉपर्टी को हेमंत एक काम करो, अब इसको मुझे लीज पे दे दो तुम, मैं तुम्हें हर मंथ ईएमआई या कुछ भी इसका रेंट देता रहूँगा। यहाँ पे क्या हुआ, हार्दिक का ऑफिस वहीं का वहीं है, इसमें कोई चेंजेस नहीं हुआ, सिर्फ और सिर्फ इसमें ओनरशिप ट्रांसफर हो गया। Hardik is still working on that particular office. The thing is that the only ownership got changed from Hardik to Hemant. अब हेमंत को इसका रेंटल पेमेंट आता है, ठीक है। तो इस वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, sale and lease back transaction. तो an asset is sold by one party to another and then leased back.
The pros permission, the possession remains the same, only ownership is transferred, used to unlock the value of the assets of the firm. ठीक है, face criticism in 90s for the transaction in overvalued junk assets. अब ये क्या हुआ, अब जैसे देखो यही वाले एक एग्जांपल को देखते हैं। देखो ये वाले एग्जांपल को देखते हैं, ये एसेट्स है, ये मान लेते हैं ये एसेट्स है, ये किसका है, हार्दिक का है। हार्दिक ने ये वन सीआर में किसको बेचा, हेमंत को। हेमंत को इसने सेल आउट कर दिया, ठीक है, ये सेल आउट कर दिया। अब ये इसको रेंटल इनकम आता है हेमंत को, ठीक है। अब एक चीज समझो कि यहाँ पे क्या है कि इस पर्टिकुलर चीज का जब हार्दिक ने परचेज किया था 2019 में, तो इसका वैल्यू कितना था, इसका वैल्यू था 150 लैक्स, ठीक है। 2019 में इसका वैल्यू कितना था, 50 लैक्स। हार्दिक ने 2023 में इसका वैल्यू डिक्रीज कर गया, अब इसका वैल्यू जो है 1 सीआर से 50 लाख से 25 लाख आ गया, इस चीज का वैल्यू डिक्रीज करके। हेमंत को ये बात पता नहीं था, हेमंत को ये बात पता नहीं था कि इस, इसका जो एसेट्स है इसका वैल्यू कम हो गया। इस हेमंत ने 1 सीआर में इसको ले लिया, ठीक है। एक्चुअल वैल्यू कितना है इसका अभी 25 लाख। अब हेमंत को बोले कि भाई मैं तुमको लीज पे दे दो, मैं देता रहूँगा पेमेंट। अब ये क्या हुआ, ये 1 करोड़ तो इनके पास आ गया हार्दिक के पास। ऐसा ऐसा वो 4 प्रॉपर्टी और खरीद सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है ये बोल रहा है face criticism in nineties for the transaction in over valued junk assets, इसको ही बोल रहा है, ठीक है।
नेक्स्ट एक फाइनेंस बिल, ये क्या होता है? फाइनेंस बिल कह रहे हैं, finance lease. The finance lease is also referred to as a capital lease और सेल लीज। ये क्वेश्चन आ सकता है, capital lease, what is capital lease and what is sale lease, ये क्वेश्चन आ सकता है। तो आपको याद रखिएगा कि कैपिटल लीज और sale lease is also known as a financial lease. Under the finance lease both lessor and lessee दोनों agree that the ownership of the lease assets will be transferred to the lessee at the end of the lease period. जैसे हम लोग ने ये देखा, अब ये एक पर्टिकुलर इसके बाद आकर के अगर ये लिए पूरे टर्म को फिनिश होने के बाद वापस से ये ओनरशिप हार्दिक के पास आ जाएगा। तो फाइनेंस बिल में क्या होता है कि जितने भी ये टर्म से शुरू हुआ, मान लेते हैं ये, ये टेन इयर्स के लिए लिए, यहाँ पे हार्दिक है, यहाँ पे हेमंत है, ठीक है। अब ये जो ओनर है अभी ये है, मतलब ये कौन है? लेसर है, ये लेसर है हार्दिक, और ये क्या है? हेमंत लेसी है। तो ये, ये जो बिल है, ये बिल क्या बोलता है कि जब ये टेन्योर पूरा हो जाएगा तो ये जो लेसर है ना, ये ओनरशिप ये ट्रांसफर होकर के हेमंत के पास चला जाएगा। जब ये टर्म पूरा हो जाएगा तो ये ट्रांसफर होकर के हेमंत के पास चला जाएगा। तो the finance lease is also referred to as a capital lease और sale lease. Under the finance lease, both lessor and lessee agree that the ownership of the leased assets will be transferred to lessee at the end of the lease period. The lessor purchased the asset not for the personal use. ये जो लेसर है ये कभी भी परचेज करते हैं पर्सनल यूज के लिए नहीं, बट हेमंत के यूज के लिए, but for the lessee's use for an agreed duration. ये इतने ड्यूरेशन के लिए खरीदते हैं। अब जैसे इनके पास पैसा है, सपोज करो हेमंत के पास पैसा नहीं है, ये जो प्रॉपर्टी है ये, ये हार्दिक ने यहाँ पे ऐसे समझो कि ये हार्दिक ने यहाँ पे ये सपोज करो कि 50 लैक्स का लिया है, 50 लैक्स का लिया, ठीक है। हेमंत के पास अभी स्टार्टअप है, ये हेमंत अभी पैसा इसमें नहीं लगा सकता है। तो हेमंत ने क्या किया कि एक काम करो, आप मुझे लीज पे ले लो, ये कहीं से ले, तो हार्दिक से मिला, बोला ठीक है ये 50 लैक्स मैं अभी लगा देता हूँ, 10 इयर्स के बाद मुझे अगर मैं एनपीवी जोड़ूं, एनपीवी अगर कैलकुलेट करूँ तो मुझे 50 लैक्स का 60 लैक्स मिल रहा है, 60 लैक्स में ना 20% आ रहा है मुझे, तो क्या बुरा है, मैं इसी को ले लेता हूँ। और ये जब इसका जो फर्स्ट टर्म का जो ये रेंट इनकम है वो हार्दिक को देना पड़ रहा है, अभी कितना देना पड़ रहा है, 2 लैक्स, ठीक है। सपोज करो 2 लैक्स देना पड़ रहा है, नहीं 3 लैक्स, 3 या 6 लाख देना पड़ रहा है, 10 इयर्स के लिए 6 लाख देना पड़ रहा है। यहाँ पे हार्दिक को ये पर, पर अनम 6 लाख देना पड़ रहा है। अब हार्दिक को क्या फायदा हुआ कि हार्दिक को अभी 60, यहाँ पे 50 लाख देना नहीं पड़ा, ये सारे पैसा बिजनेस में लगा हार्दिक का। अब ये जो 6 लाख है, ये 6 लाख वो एक साल में देगा, मतलब ये कि ये जो भी प्रोडक्शन होगा कैश इनफ्लो तो आएगा ही, वो पैसा बिजनेस में लगा है और बस मुझे 6 लाख ही देना है और मैं ओनर भी हूं अगले 10 साल के लिए। क्लियर? उसके बाद a finance lease effectively transfers almost all the risk and reward associated with the ownership of the assets to the lessee. अब जब हेमंत ने ले लिया इस चीज को, तो ये अब हेडक इसका हेमंत का है, हार्दिक ने ट्रांसफर कर दिया, क्या उससे जो भी अगर ब्रेक डाउन होता है वो आपका हेडक, उसको मेंटेनेंस खोजता है वो आपका हेडक, इंश्योरेंस चाहिए वो आपका हेडक, उससे जो प्रोडक्शन हो रहा है वो भी आपके लिए। तो रिवॉर्ड जितना भी है प्रोडक्शन होता है, उससे कुछ इनकम हो रहा है जनरेट कर रहे हैं वो हेमंत का। अगर उससे कोई प्रॉब्लम भी हो रहा है तो भी उसका, जैसे अगर किसी की शादी होती है, अगर शादी हो गई तो लड़की वाले क्या करते हैं, शादी करके बेटी को दे देते हैं, भाई अब बेटी अगर मेरा अच्छा करता है वो आपका, अगर बैंक पीओ है तो वो भी सैलरी आप रखिएगा, अगर नौकरी नहीं करेगी, अगर वो बीमार पड़ी या कुछ और ज्यादा पढ़ना चाहती है तो भी आपका हेड है। तो एक तरह का ये है, ठीक है, समझ में आया, क्लियर?
House loan would be example of finance lease, right? नहीं, housing loan is not the finance of leasing, वो नहीं है। वो, वो housing loan is something different, वो लीज पे नहीं होता है। आप ओनरशिप आपके पास रहता है, ओनरशिप आपके पास रहता है उसका पेपर में ओनरशिप ट्रांसफर होता है जब आप पेमेंट देते हैं। It's not a kind of lease, lease पे नहीं लेते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाइए फाइनेंस लीज पे ही, leases often opt for finance lease, ठीक है ना। Lessees, lessees often opt for ये with the intent of essentially owning the lease. वो इसलिए ऑप्ट करते हैं कि ये एक पर्टिकुलर टर्म में अगर टाइम तक अगर यूज करेंगे तो उसका ओनरशिप ट्रांसफर हो जाएगा, मैं ओनर बन जाऊँगा, तो इसलिए ज्यादा फेवरेबल है, ठीक है। Owning the assets for the most of its economical, uh, economic life span. अब मान लेते हैं कि इस पर्टिकुलर एसेट्स का लाइफ स्पैन सपोज करो कि चार साल है, ठीक है। अब ये चार साल है और चार नहीं थोड़ा और बढ़ाते हैं, टेन इयर्स लेते हैं। सपोज करो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ दस, ठीक है, टेन इयर्स है। अब सपोज करो कि हर ये हेमंत ने इसको फाइव इयर्स तक यूज किया, तो जब फाइव इयर्स तक यूज किया तो most of the economic life span किसने किया, हार्दिक ने। तो लेसी ने सबसे ज्यादा इसको यूज किया, even though they aren't its legal owner, जबकि उसका ओनर भी नहीं है। ओनर कौन है यहाँ, हार्दिक, और यूज कौन किया, हेमंत। तो एक बेनिफिट ये है। According to the accounting standard 116, a finance lease is a defined as a lease that transfer substantially all the risk and reward incidental to owners or ownership of an underlying assets. ये हम लोगों ने बता दिया एग्जाम्पल दे करके। अब आ जाइए कि finance lease illustration. The assets is transferred to lessee by the end of the lease term. जब टर्म पूरा हो जाता है तो हम लोग क्या करते हैं, लीज को ये जो एसेट्स है वो ट्रांसफर हो जाता है लेसर से लीज पे। Lease can purchase the assets at a price much lower than its fair value. It is expected this option will be exercised. अब जैसे मान लेते हैं कि ये पर्टिकुलर चीज यूज हुआ टेन मान लेते हैं ये फाइव इयर्स है, इसका लाइफ स्पेन, ठीक है, इसको मैंने फाइव इयर्स के लिए लिया, यूज किया। अब क्या है कि जब फाइव इयर्स हो गया तो अब इस पुराने चीज को जब अगर वापस से इसकी जरूरत है मुझे, लेकिन लीज का एग्रीमेंट मेरा फाइव इयर्स तक ही है, लाइफ स्पैन उस पर्टिकुलर इक्विपमेंट का टेन इयर्स है, तो अब क्या है कि मेरा पूरा होने के बाद मेरे पास ये ऑप्शन रहता है कि मैं उसको अगले पांच साल के लिए इसको पूरे को खरीद भी सकता हूं, कि पूरे को मैं ओन कर लेता हूं। तो लीज यहाँ पे वही बोल रहा है, lease lessee lessee can purchase the asset at a price much lower, much lower than its fair value. अब पांच साल के बाद उसको कौन खरीदेगा, इतना यूज हो गया, कौन खरीदेगा? तो आपके पास ये ऑप्शन रहता है, जो लेसर होता है बोलता है कि ठीक है अब तो यूज कर लिया, जो फेयर वैल्यू उससे कम में ही आप ले लो, अब मुझे क्या है, मेरा तो सारा इनकम आ ही गया उतना, तो आप ले लो इसको। तो this option will be exercise, एक ऑप्शन होता है किसमें, फाइनेंस बिल के एक, ये one of the criteria of finance bill. Lease term encompasses most of the assets economical life. तो इसमें क्या है, वही जो मैंने बोला कि लेसी सबसे ज्यादा यूज करते हैं, अभी सबसे ज्यादा मान लेते हैं सेवन इयर्स के लिए लिया, लाइफ स्पेन टेन इयर्स के लिए, तो सबसे ज्यादा यूज कौन किया इसको, लेसी, ना के lessor. At the start of the lease, the present value of minimum payment equal or exceeds the assets fair life. देखो इसमें क्या होता है, ये क्या बोल रहा है कि at the start of the lease, the present value of minimum payment, present value of minimum payments equals or exceeds the assets fair value. अब जो फेयर वैल्यू है, मैंने सपोज करो कि ये एक एसेट्स खरीदा फिफ्टी लैक्स में, सपोज करो कि ये एक एसेट्स मैंने खरीदा फिफ्टी लैक्स में, ठीक है। अब ये जो लेसर है यहाँ पे Hardik, Hardik is a lessor, ठीक है, इसने फिफ्टी लैक्स में खरीदा, किसको बेचा, हेमंत को, ठीक है। हेमंत ने जो पैसा दिया रेंटल इनकम, तो जो इसका फेयर वैल्यू है इससे नीचे तो नहीं लेगा कभी भी कोई। हेमंत को 50 लैक्स में उसने खरीदा है तो ऑब्वियसली ये तो 50 प्लस होगा या फिर 50 ही होगा। उतना पैसा प्रेजेंट वैल्यू के हिसाब से वो जोड़ करके देगा कि मेरा प्रेजेंट वैल्यू कितना आ रहा है। ठीक है, ये ऐसा तो नहीं है ना कि इसका over the period of time ये 45 लैक्स में आ जाएगा एसेट्स पूरा, तब तो ये तो घाटे में लग जाएगा ना हेमंत इसको, हार्दिक को। तो ये वो बोल रहा है कि अब अगर मान लेते ये 50 लैक्स है 10 इयर्स के लिए है, ये इन्होंने लिया 50 लैक्स एसेट्स का है और 10 इयर्स के लिए लिया है। अब हार्दिक को क्या चाहिए, हार्दिक को अगले 10 साल तक उसको 7 लैक्स पे आउट चाहिए, 7 लैक्स, 7 7 7 अगले 10 साल तक चाहिए, तो कितना हो जाएगा, 70 लैक्स हो जाएगा। तो अगर प्रेजेंट वैल्यू निकाले at the start of the lease, the present value of the minimum payment equal to the exceeds the assets fair value. ठीक है, the assets is so unique that only the lessee can use it. अब क्या है, ये इतनी बार यूज हो गया है और ये किसी के काम का नहीं है। मान लेते कि आपने क्रेन खरीद के दे दिया है हेमंत को, हार्दिक ने क्रेन खरीद के दे दिया है और वो क्रेन 7 इयर्स तक यूज किया। हाँ, हेमंत को पता है कि उससे उसको यूज क्या करना है। दूसरे के लिए वो हो सकता है कि वो एसेट्स बिल्कुल काम का ना हो, तो वो वही बोल रहा है कि the asset is so unique that only the lessee can use it. Lessee can cancel the lease but must cover any resulting losses. तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि ये एक ऑप्शन है कि lessee can cancel the lease, बीच में कभी भी कैंसिल कर सकता है, लेकिन अगर जो लॉसेस हुआ है लेसर को वो आपको भरपाई करना पड़ेगा, that you need to cover. Lessee can extend the lease at a rate significantly below the market rate. Lessee can extend the lease at the rate, अब मान लेते ये 10 इयर्स हो गया या 7 इयर्स के लिए मैंने लिया था, बोला कि यार 3 साल के लिए और दे दो, चलो ठीक है तुम पहले से यूज कर रहे हो तो अभी का जो रेट है वो 7 लाख दे रहे हैं, अभी का 9 लाख है, तो चलो इसी को कंटिन्यू कर देते हैं। क्लियर? अब
सर सेकंड और फोर्थ पॉइंट में डिफरेंस क्या है?
क्या,
इंटरएक्टरी नहीं है sir second and fourth point. Second point and आपने जो ये बताया ना फोर्थ पॉइंट, वो कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं हो जाएगा बाद में जाके?
कौन सा?
Much low second point, the lessee can purchase the asset at a price much lower than its fair value.
हम्म
और जो आपने यहाँ पे फोर्थ पॉइंट बताया, the present value of the minimum payment equal और exceed the asset fair value, तो वो दोनों कॉन्ट्रैक्टरी कॉन्ट्रैक्टरी नहीं है सर, अपोजिट नहीं होएगा?
हम्म आप, आप, आप you are concern with this point and what
And fourth point, fourth point.
1 2 3 4 this one.
Yes yes.
Lessee can purchase the asset at a price much lower than its fair value. It is expected this option will be exercised. कब? ये आपका क्या है, लीज टर्म है, कितने साल के लिए, टेन इयर्स के लिए। और ये क्या है, यूजफुल लाइफ है, ठीक है। इसका यूजफुल लाइफ मत से कि ये फिफ्टीन इयर्स है, ये फिफ्टीन इयर्स है, ये टोटल, ठीक है, ये अगला पांच साल है। ये पॉइंट बोल रहा है कि lessee can purchase the assets at a price much lower than its fair value. अब क्या है कि यहाँ पे इसने यूज कर लिया इसको टेन इयर्स, टेन इयर्स यूज करने के बाद अब बचा रिमेनिंग फाइव इयर्स यूजफुल लाइफ। तो अब ऑप्शन क्या है, ऑप्शन ये है कि ये जो है यहाँ पे अगर आप बीच में छोड़ देते हो, यहाँ पे यूजफुल लाइफ इतना मुझे दस ही साल तक चाहिए, लेकिन अगर आप फिफ्टीन इयर्स के लिए आप लेते हो तो ये असेट्स ट्रांसफर हो जाएगा आपको, नहीं मुझे टेन इयर्स के लिए चाहिए तो ठीक है। अब जब यहाँ पे टर्म पूरा हो गया तो इसका वैल्यू जब आपने लिया था फिफ्टी लैक्स में टेन इयर्स के बाद, अब इसकी जो पांच साल की जो चीजें बची है वो अब इसकी वैल्यू है ये इस पर्टिकुलर का ट्वेंटी लैक्स सपोज इतना है, फाइव इयर्स बचा है रिमेनिंग ट्वेंटी लैक्स है। इसकी जो मार्केट वैल्यू है ये ट्वेंटी फाइव लैक्स है, ठीक है, मार्केट वैल्यू है ट्वेंटी लैक्स लैक्स है। तो lessee can purchase the asset at a price lower than that is fair value. Market में फेयर वैल्यू इसका ट्वेंटी फाइव लैक्स है, बट इस वाले में एग्रीमेंट में एक क्लॉज रहता है कि जब कभी भी आप बेचेंगे तो आप मार्केट रेट से कम में बेचेंगे मुझे, तभी तो लीज पे ले रहे हैं कि मार्केट रेट से कम में बेचेंगे। ये लीज में लिखा रहता है, एक एग्रीमेंट का एक पार्ट रहता है कि आप मार्केट रेट से फेयर वैल्यू से कम में बेचेंगे, तब मैं अगले पांच साल के लिए ले लूंगा। इसको फायदा क्या है लेसर को कि इसको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना इसमें, इसको जाकर के अब इसको फिर से खोजो किसी को, बेचो, खरीदेगा कि नहीं खरीदेगा, इसमें एक साल और गुजर जाए, मार्केट डाउन होकर ये पंद्रह लाख आ जाए, ठीक है, कार 24 में आप कार रखे हुए कि बेचेंगे, यार पैसा ज्यादा नहीं दे रहा, नहीं बेचेंगे, एक साल इसी में निकल गया, नेक्स्ट साल तो अब जितना पैसा सोच रहे थे अब कॉम्प्रोमाइज करना पड़ रहा है, है ना। तो वही चीज इसमें भी है। तो इसमें क्लॉज रहता है, जैसे कि जब कभी भी आप देखोगे बहुत सारे ऐसे होते हैं लैंड के केस में, ये लैंड है, सपोज करो कि आपने ये लैंड खरीद लिया, परचेज कर लिया, और ये तीनों का ओनर एक ही है, तीनों का ओनर एक ही है। इसमें क्लॉज रहता है कि जब कभी भी आप इधर वाला बेचेंगे तो प्रायोरिटी आप मुझे देंगे, पहले आप मुझसे पूछेंगे, मैं अगर लिखित में दूंगा कि नहीं मुझे नहीं खरीदना है, तब आप दूसरे से बोल सकते हैं, दूसरे से बेच सकते हैं, तो प्रायोरिटी आपको मुझे देना है। तो जब लीज टर्म बनता है तो उसी तरह ये रहता है कि आफ्टर द यूजफुल लाइफ, मान लेते ये यूजफुल लाइफ हो भी गया, सपोज करो कि यहां तक यूज कर लिया, अब इसका कुछ स्क्रैप वैल्यू होगा, रीसेल वैल्यू होगा, रेसिडुअल वैल्यू होगा। सपोज करो कि 1 लाख बचा है, तो बोलो ठीक है तुम जितना दे दो, 1 लाख बचा हुआ है, जितने में देना है दे दो मुझे, ठीक है। तो ये तुम्हारा दूसरा पॉइंट हो गया। At the start of the lease, present value of minimum payment equal to the exceeds. यहां पे ये बोल रहा है कि इस बंदे को जो 50 लाख इसने इन्वेस्ट किया है, ये यहां तक इस पर्टिकुलर टर्म में इतना पैसा वो निकाल लेता है। पैसा कैसे निकालता है? देखो, कभी भी जो पेमेंट होता है, एक चीज समझो, ये पता नहीं आप लोगों को पता है कि नहीं पता है, जब कभी भी हम लोग ईएमआई देते हैं किसी भी चीज का, हाउस लोन का, बाइक लोन का, व्हीकल लोन होता है या होम लोन होता है, कोई भी चीज का लोन देते हैं, इसी फॉर्मेट में लोन देते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ, ये आपका प्रिंसिपल है, ये आपका इंटरेस्ट है, ठीक है। तो जब कभी भी आप पहले मान लेते पहला ईएमआई दिया आपने, ये फर्स्ट ईएमआई, ये सेकंड, थर्ड, फोर्थ, fifth, sixth and so on. तो देखेंगे कि फर्स्ट वाले ईएमआई में जो इंटरेस्ट का पेमेंट है, इंटरेस्ट का पोर्शन है, वो ज्यादा है और प्रिंसिपल का जो पेमेंट है वो कम है। उसी तरह धीरे धीरे जैसे जैसे आप ऊपर जाते हैं प्रिंसिपल का बढ़ जाए, एट द लास्ट ये प्रिंसिपल का मैक्सिमम होता है, इंटरेस्ट लो हो जाता है। इस फॉर्मेट में काम करते हैं ईएमआई। इसीलिए एक साल तक आप कभी भी लोन को सिक्स महीने मंथ से पहले क्लोज नहीं करना है, ठीक है। तो जब शुरू में इस फॉर्मेट में आता है कि मैक्सिमम पार्ट जो होता है पेमेंट का, ईएमआई का, पे आउट का, वो इंटरेस्ट वाला पार्ट होता है और मिनिमम पोर्शन जो होता है वो प्रिंसिपल का होता है। जैसे जैसे आप बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे आपका प्रिंसिपल अमाउंट बढ़ते जाता है और इंटरेस्ट अमाउंट घटते जाता है। अब यहाँ पे जो आपने कहा कि at the start of the lease the present value of minimum payment equal to, यहाँ पे ये जो यूजफुल लाइफ है ये 50 लैक्स है, यहाँ तक आते आते आपका पैसा तो आपको 70 लैक्स आ ही जाता है। ये तो एक मैंने एक बेंचमार्क ले लिया। सपोज करो कि आपका यहाँ पे टोटल जो वैल्यू है, रेसिडुअल वैल्यू, मान लेते हैं कि ये यूजफुल लाइफ है, टोटल इसका वैल्यू आपको आना चाहिए 70 लैक्स। यहाँ तक आपने 55 लाख ले लिया 10 साल में, 10 इयर्स में आपने 55 लाख रिकवर कर लिया अपने एसेट्स का, 50 लाख का रिकवर कर लिया। स्टिल आपके पास ये जो 5 इयर्स है ये बचा हुआ, प्लस यहाँ के बाद इसका क्या है, रीसेल वैल्यू भी है, रीसेल वैल्यू भी है। सपोज करो कि इसका रीसेल वैल्यू 5 लाख है, तो 5 लाख इधर आया, प्लस जो इतना टर्म बच गया है इसका भी आ गया। तो ये यही बोल रहा है कि जहाँ तक होता है at the start of the lease the present value minimum payment equal to exceeds the assets fair value, उससे दूसरे वाले पॉइंट का नीचे वाले से कोई मतलब नहीं है। क्लियर?
Yes sir.
चलिए ऑपरेटिंग लीज समझते हैं। देखो जो लीज है ना, ट्रेडिशनल जो, जो ट्रेडिशनल है लीज, ये दो है, एक है ऑपरेटिंग और दूसरा है फाइनेंस। ठीक है, ये वाले पार्ट में क्या है, इसमें बैलेंस शीट में नहीं दिखाता है, लीज का कोई भी एग्रीमेंट, कोई भी पेमेंट बैलेंस शीट में पेमेंट नहीं दिखाता है। ये वाले में बैलेंस शीट का पेमेंट दिखाता है।
ठीक है, ये वाले पार्ट में कहाँ रिफ्लेक्ट करता है? इनकम स्टेटमेंट में। कहाँ पर? कैपिटल एक्सपेंसेस में। ठीक है, operating lease defined by 116 Indian accounting standard as a lease that doesn't transfer the majority of the risk and the reward related to ownership of the assets. Finance bill में, फाइनेंस, अ, लीज में क्या हो रहा था, वो अपना बंद, वो आपका जो रिस्क और रिवार्ड है वो लीसी को चले जाता था। आप उससे आप जो करना है कीजिए, आप जो करना है आप उसके साथ कीजिए। आप अगर कोई खराबी होता है वो आपको बनाना है, अगर आप में उसको रिवॉर्ड मिलता है, कुछ पेमेंट आता है उससे, वो आपका है, प्रोडक्शन हो रहा है वो आपका है। ये ठीक उल्टा है। इसमें क्या बोलता है कि it doesn't transfer, it doesn't transfer the majority of the risk and reward related to ownership of the assets. ठीक है, an operating lease is any lease that is not a finance bill. ठीक उसके ऑपोजिट, फाइनेंस लीज से जो बिल्कुल ऑपोजिट है उसको हम लोग ऑपरेटिंग लीज कहते हैं। Classification is based on the true nature of the transaction and not the contractual form. Clear? Classification is reassessed only if there is a lease modification. अगर कोई मॉडिफिकेशन होता है तब क्लासिफिकेशन होगा। वेट लीज में लेसर प्रोवाइड सर्विस, मैंने कहा था कि वो सर्विस भी प्रोवाइड करेगा, जो भी एक्सपर्टीज, इंश्योरेंस, मेंटेनेंस, ये वेट लीज में सब किसको करना है? लेसर को करना। बट ड्राई में doesn't include the additional service in the wet leases. Short lease term, the lease term is significantly shorter than the assets economical life. ये लाइफ स्पैन इसका जो होता है वो शॉर्टर होता है, किससे? फाइनेंशियल लीज से। ठीक है। Cancellation flexibility, the lessee can cancel the lease without incurring substantial, जब चाहे तब इसको कैंसिल कर सकता है। जैसे अब क्या होता है कि क्या ये 116 इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आने के बाद क्या अब ये जो ट्रेडिशनल ऑपरेटिंग लीज है ये एग्जिस्टेंस में है या नहीं, या फिर कभी इस तरह का एग्रीमेंट बन सकता है कि नहीं बन सकता है?
बन सकता है। अगर ये 12 मंथ से अंदर का हो, within 12 month if you just enter in any agreement in terms of lease और बेलमेंट, ठीक है, तो वो आपका ऑपरेटिंग लीज ही होगा। एक साल से ज्यादा होगा तब ये फाइनेंस लीज होगा। क्यों? क्योंकि आप जब वैल्यू दिखाते हैं बैलेंस शीट पे, जब आप ये बैलेंस शीट पे, ये आपका बैलेंस शीट है, एसेट्स लायबिलिटीज, यहाँ पे आप दिखाते हैं R O U, right of use of assets, उसमें बताते हैं कि मैंने 50 लैक्स का ये लिया एसेट्स है, और लायबिलिटीज में आप लीज लायबिलिटी आप लिखते हैं यहाँ पे, यहाँ भी बताते हैं कि ये, अब मान लेते हो कि ये 2022-23 है, ठीक है, अब अगर 2023-24 बनाना है, आप पेमेंट कर रहे हो 10 लैक्स, तो ये क्या हो जाएगा अगले साल ये 40 लैक्स हो जाएगा, ये भी 40 लैक्स हो जाएगा, इस तरह से ये जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये कौन से मेथड से, ये किसके अंडर में, ये A S I N S Indian accounting standard 116, और इसके पैरेलल है I F R S international financial record standard, इसमें दोनों ही 116 है, ठीक है।
सर थर्ड पॉइंट वापस से बताएंगे।
क्या है? Classification is based on the true nature of the transaction, not the contractual form. अब true nature of the transaction क्या है क्लासिफिकेशन का, क्या है इसमें क्लासिफिकेशन जो होगा वो ट्रू नेचर का होगा। क्या होगा, जैसे मैंने कहा ना कि क्लासिफिकेशन जो ट्रू वैल्यू होगा इसका इस नेचर का होगा। कॉन्ट्रैक्ट पे बना था 50 लैक्स, कब, 2022-23 में, अभी 2023-24 चल रहा है, तो ये तो 40 लैक्स हो गया ना। Next, contents of the lease agreement, ये तो ज्यादा जानना नहीं है, इसमें क्या-क्या रहता है, जब एग्रीमेंट बनता है लीज एग्रीमेंट तो उसमें क्या-क्या होता है। Particular of the parties, party दो पार्टी जो होंगे उसके include third party for leverage leases में अगर है तो, लेवरेज में क्या होता है, आप लीज लेकर के आप रेंट पे ले, खरीद करके बैंक से अगर लिया तो आपने दे दिया तो थर्ड पार्टी भी इन्वॉल्व हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन ऑफ एसेट्स, किस तरह के एसेट्स है वो देना है। इक्विपमेंट डिलीवरी एंड इंस्टॉलेशन, इसके बारे में डिटेल्स में रहेगा। Primary period, effective date, renewal, initial deposit, lease rental, payment terms, ये सब दिया रहेगा।
और क्या रहेगा, ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ द ओनरशिप, अगर कोई ट्रांसफरेबिलिटी है ओनरशिप में तो वो मेंशन रहेगा, कितने दिन के बाद वो ट्रांसफर हो जाएगा। रिपेयर एंड अल्टरेशन, जो भी अल्टरेशन होगा कौन भरपाई करेगा वो आपको मेंशन रहेगा। इंश्योरेंस, गवर्नमेंट ड्यूज, अगर मान लेते हैं कि कोई लैंड लिया उसमें कोई टैक्सेस लग रहा है, म्युनिसिपल टैक्सेस वगैरह लग रहा है, कुछ इंश्योरेंस लग रहा है, तो वो भी मेंशन करना कि किसको भी बियर करना पड़ेगा। सब लीज, रिस्ट्रिक्टेड एक्टिविटीज, आप इसको सबलेट नहीं कर सकते हैं किसी और के साथ एग्रीमेंट करके इसको, ये, ये सारी चीजें ये वाले क्लॉज में आएगा। Surrender termination of the lease, जब चाहे कैसे टर्मिनेट होगा, कैसे सरेंडर कर सकते हैं, वो भी कंडीशन लिखा रहता है। डिफॉल्ट एंड आर्बिट्रेशन, कि अगर डिफॉल्ट और आर्बिट्रेशन का सिचुएशन आया तो वो भी उसमें मेंशन दिया रहेगा। तो ये content of the lease agreement है। लीगल एस्पेक्ट क्या है, देखो legal, the transfer of property act and Indian, इसमें क्या है ना कि ये देखो ये एक पर्टिकुलर वर्ड है, ये ना ये एक एक्ट है, the transfer of property act और इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट, इन दोनों में ना सिर्फ लैंड के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है, ओनली प्रॉपर्टी के बारे में, इक्विपमेंट के बारे में नहीं लिखा हुआ है। तो ये जितने भी लीजिंग वाली चीजें हैं उनका जो लीगल एस्पेक्ट है, जैसे अगर लैंड है, बिल्डिंग है, that will be governed by with these particular act, Indian Registration Act और the Transfer of Property Act. But इस दोनों एक्ट में ना ये वाला पर्टिकुलर वर्ड नहीं है, तो इसको गवर्न किससे होता है, ये होता है किससे, bailment, contract of bailment, Indian contract act में बेलमेंट है, उससे गवर्न होता है। In the absence of specific law for equipment leasing, the Indian Contract Act provision related to bailment may apply to equipment leasing contract. ठीक है, अब obligations of the lessor and lessee in equipment leasing contracts are akin to those of the bailor and the bailee unless explicitly stated in the lease of the contract, lease contract. इसमें जो बेलर और बेली का जो, अ, ऑब्लिगेशंस है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में, तो in case of equipment leasing, lease, leasing contract आपको वो ये इसको फॉलो करना है। और अगर ये प्रॉपर्टी है, बिल्डिंग है, लैंड्स है, तो that will be governed by with these two acts.
जीएसटी, क्या ये जीएसटी के अंदर आता है? According to section 7 of the CGST Act 2017, उसमें एक टर्म है सप्लाई, और लीज जब आप करते हैं तो आप क्या करते हैं? आप करते हैं सप्लाई। जब आप लीज पे देते हैं तो एक तरह का सप्लाई कर रहे हैं, आप सर्विस दे रहे हैं, ठीक है। Encompasses various form of supply including lease made for business purpose, ये जीएसटी के अंदर आता है। जनरली 18% आपका इसमें टैक्स लगेगा। Lease transaction fall within the meaning and scope of supply and are therefore taxable under the CGST Act. GST does not differentiate between the finance lease and operating lease. ये दोनों तरह में जीएसटी, जीएसटी लगेगा, चाहे वो फाइनेंस लीज हो या फिर ऑपरेटिंग लीज हो। अब GST rate on lease transaction are specified. No GST, nil GST for lease on industrial plot provided by, अगर कोई गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और इस तरह से, आ, कोई development corporation undertaking to industrial unit and leasing of agro machinery vacant land, इस पे कोई जीएसटी नहीं लगेगा। GST on lease transaction classified as a supply of goods और supply of services is levy, levied at the same rate as similar goods and services. ठीक है। इनकम टैक्स, अब क्योंकि रेंटल इनकम आता है, इसमें रेंटल इनकम टैक्सेबल होता है, तो जैसी इनकम आ रहा है, इनकम जहाँ तक बात होती है वहाँ पे इनकम टैक्स आ जाता है कि भाई इनकम आया अब तुमको छोड़ेंगे नहीं, पकड़ो, इनकम आ रहा है तुम्हारे पास तो मेरा एप्लीकेशन है, वहाँ पे आप सप्लाई कर रहे हैं तो जीएसटी है, यहाँ पे इनकम आ रहा है किसको, लेसर को, तो वहाँ पे लेसर को इनकम टैक्स एप्लीकेबिलिटी आ जाता है। ठीक है। Income tax rule do not distinguish between finance lease and operating lease. GST में भी और इनकम टैक्स में भी फाइनेंस लीज और operating lease both are taxable. GST under GST में भी और इनकम टैक्स में भी। The entire amount of lease rental is taxed as a lessor income. Lessor को मिलता है income. The lessee can't treat lease rental as a deductible expenses in the lease transaction. अच्छा, ये क्या है ना, आप जब से ये फाइनेंस इस वाले पर्टिकुलर ना डिडक्टेबल एक्सपेंसेस में लेसी अपने बैलेंस शीट पे ये बैलेंस शीट पे मेंशन आप नहीं कर सकते हो। In a lease transaction the lessor can claim depreciation on the assets because they own the assets. अभी क्या है कि जब ये आपने एसेट्स खरीदा, मान लेते कुछ इक्विपमेंट खरीदा, मैं ओनर हूँ, मैंने किसी और को लीज पे दे दिया, तो वो इक्विपमेंट है उसका एक लाइफ, सर्टन लाइफ है, लाइफ स्पैन है, इकोनॉमिकल लाइफ स्पैन है। अब उस लाइफ स्पैन में क्या है, डिप्रिसिएट कर रहा है, वो हर साल डिप्रिसिएट कर रहा है। तो जैसे क्या है कि आप जब अकाउंटिंग एंट्री करते हैं, जो, अ, कंपनी एक्ट में है, जो इनकम टैक्स एक्ट में है कि आप डिप्रिसिएशन ले सकते हो कोई भी एसेट्स पे, फिक्स्ड एसेट्स पे जो डिप्रिशिएट कर रहा है, तो उसको बेनिफिट क्या हो जाता है, एक तो रेंटल इनकम जा रहा है। सपोज करो कि इसने 50 लैक्स का कोई एसेट्स खरीदा, अब इसको ये 7 लैक्स आया एक साल में, इससे रेंटल इनकम। गवर्नमेंट ने पूछा कि ये इनकम है आपका, इस पे टैक्स लगेगी। बोला हाँ ठीक है आप ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट इस पे जो 50 लैक्स है इस पे मुझे आप डिप्रिसिएशन भी तो देंगे ना, तो 7 लैक्स में से जितना डिप्रिशिएट किया आप इसमें से माइनस क्या करेंगे, डिप्रिसिएशन करेंगे इनकम टैक्स के लिए। सपोज करो कि ये ब्रैकेट में है कि भाई 10 लाख वाले ब्रैकेट में आ गया कि 7 लाख है प्लस थ्री ले, थ्री लाख अदर इनकम है इसका, 10 लाख के ब्रैकेट में आ गया जिसमें सी एस 7 लाख है रेंटल इनकम। तो अब क्या करेगा वो डिप्रिसिएशन का क्लेम ले सकता है इसमें से। तो ये मान लेते हैं कि डिप्रिसिएशन का एक एग्जांपल है कि 1 लाख लिया तो टोटल टैक्सेबल इनकम 9 लाख हो जाएगा, ठीक है। The lessee is not eligible to claim any depreciation. Lessee को क्योंकि ओनर नहीं है तो वो कोई क्लेम नहीं करेगा डिप्रिसिएशन का। In sale and lease back transaction income tax rule allowed for depreciation to be claim on the depreciated value of the sold assets and not on the actual sales transaction value. ये कोई बताएगा क्या? कोई भी क्या बोल रहा है वो? देखो ये क्या बोल रहा है, ये क्या बोल रहा है कि in a sale lease back, lease back बताए थे, हार्दिक 50 लैक्स का लिया था, ये बेचा किसको? हेमंत को, ठीक है। वापस से हेमंत से ये लीज पे ले लिया, ये वहीं का वहीं है, ओनरशिप चेंज हो गया, ठीक है। अब ये बोल क्या रहा है ये क्लॉज कि the sale and lease back transaction income tax allow for the depreciation. अब इसमें डिप्रिशिएट तो कर रहा है, सपोज करो कि इसने लिया था 50 लैक्स में, ठीक है, ये 50 लैक्स में लिया था, इसका यूजफुल लाइफ है 10 इयर्स, 10 इयर्स है, और इसने 5 इयर्स में बेच दिया, ठीक है। तो ये सपोज करो कि ये टोटल अब 30 लैक्स में बेच रहा, 30 लैक्स में बेचूँगा, कौन? हार्दिक बेचेंगे, क्योंकि 5 इयर्स तो आपने यूज कर लिया। अब जो डिप्रिसिएशन है वो 30 लैक्स पे नहीं होगा, ये यही बोल रहा है कि आप 30 लैक्स पे नहीं, आप 50 लैक्स पे ही डिप्रिशिएट काउंट करो। तो in a sale and lease back transaction income tax rule allow for the depreciation to be claimed on the depreciated value of the sold assets, not on the actual sales transaction value. Actual sale transaction कितना है? 30 लैक्स। जो एसेट्स है जितने का उस पे आपका डिप्रिसिएशन कटेगा जितने दिन के लिए यूजफुल लाइफ है। क्लियर?
तो मतलब सर यहाँ पर हार्दिक डेप्रिसिएशन लेके जाएगा even though he has sold the asset, right?
क्या क्या कम गया?
यहाँ पे यहाँ पे हार्दिक ही डेप्रिसिएशन लेगा even though he has sold the transaction.
नहीं नहीं, अब तो वो आपका हो गया ना, वो तो अब आपका एसेट्स हो गया।
मतलब हेमंत लेगा।
अब आप क्लेम कर सकते हैं, आप ये नहीं बोलिएगा, आपको, आपको जब क्लेम लेगा ना कि भाई ये एसेट्स का वैल्यू 10 इयर्स के लिए 50 लाख था, तो डिप्रिसिएशन हेमंत को ही मिलेगा, हार्दिक को नहीं मिलेगा। हार्दिक का तो ओनर भी नहीं है ना, तब तो हेमंत को मिलेगा।
ओके। ओके, तो हेमंत भी उसको ओरिजिनल ओरिजिनल सेल्स पे लेगा, ओरिजिनल परचेस प्राइस था उस पे लेगा मतलब।
लेकिन हाँ एग्जैक्टली, वो ये क्लॉज इनकम टैक्स का यही बोल रहा है। अब accounting of lease transaction in book of lessor of finance lease, कि अगर लेसर के अकाउंट में कैसे अकाउंटिंग होगी वो देखिए। Initial recognition, at the commencement of the lease the lessor should recognise assets held under the financial lease. It is a balance sheet, balance sheet में लिखना है। The asset should be presented as a receivable equal to the net investment in the lease. ये क्या हुआ? The assets should be presented as a receivable equal to the net investment in the lease. जब आप बैलेंस शीट बनाओगे एसेट्स लिखोगे, लाइबिलिटीज लिखोगे, तब यहाँ पे यही बोला कि asset should be presented as a receivable equal. यहाँ पे आप लिखना होगा रिसीवेबल किससे? हाँ, हेमंत से, हार्दिक, हेमंत। तो यहाँ पे अभी हम लोग किसका अकाउंट बना रहे हैं? हार्दिक का। तो ये बोल रहा है कि this asset should be presented as a receivable equal to the net investment in the lease. Total investment कितना हुआ? 50 लैक्स का, 50 लैक्स का। आप ये नहीं बोल सकते कि लीज, ये आप रिसीवेबल लिखेंगे और यहाँ भी 50 लैक्स लिखेंगे, ठीक है। Interest rate, the lessor should be measure the net investment in the lease using the interest rate implicit of the lease. ये जब भी आप बनेगा, जैसे पे आउट आपका 7 लैक्स आ रहा है तो इसमें आप प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट इसको भी अलग-अलग करके करेंगे, 7 लैक्स का बाइफर्केशन करके। Accounting of lease transaction in book of lessor for next और पे फाइनेंस इनकम क्या है? The lessor should recognise finance income over the lease term. जब तक लीज टर्म है वो फाइनेंस इनकम उसको तब तक ही कंसीडर करना है। This recognition should reflect the constant periodic rate of return on the lessor net investment in the lease. 7 plus 7 plus 7 plus 7 like that. Clear? अब एक चीज बताइए कि अब इसका इम्प्लीकेशन अगर हम लोग इसमें देखें, इंडियन स्टैंडर्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 116 के हिसाब से देखें तो क्या होगा? Even though the lessor is the owner, the lease asset is not capitalized in the lessor balance sheet. जबकि वो ओनर है, आप जब ओनर है, ये देखो कि हार्दिक जो है वो इस एसेट्स का ओनर है और हेमंत एक तरह का टेनेंट है। ओनर होने के बाद भी इस एसेट्स को कैपिटलाइज नहीं कर सकते क्योंकि आपको इसको लिखना है रिसीवेबल। यही बोल रहा है कि as per this standard even though the lessor जो हार्दिक है is not is the owner, the lease asset is not capitalize and the lessor's balance sheet. ठीक है, instead it shown as a receivable which represent the net investment in the lease. This value is essentially the present value of the lease rental expected to be received from the lease. Clear है? पढ़ चुके हम लोग, डिस्कस कर चुके हैं। The discount rate used to compute the present value is the interest rate implicit in the lease. अब जैसे देखो कि ये हम लोग क्या किए, एक एसेट्स है, हार्दिक है, हेमंत है, ठीक है। अब ये जो एसेट्स है, हेमंत अगले 10 साल तक सेवन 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 लाख कर करके मान लेते हैं 5 इयर्स तक दे रहे हैं। और हेमंत को ये निकालना है कि इसका नेट प्रेजेंट वैल्यू कितना है। तो हेमंत क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट देखेंगे कितना जाएगा इस एसेट्स का लेने में, मेरा कितना जा रहा है। तो हार्दिक अगर जब ये बुक वैल्यू में देखेंगे कि ठीक है मेरा कैश फ्लो आएगा, फ्यूचर है, फ्यूचर कैश फ्लो है, एन्यूटीज है, क्यों फ्यूचर कैश फ्लो है, हर साल मुझे 7 लैक्स आएगा और मैं लगा रहा हूं अभी 30 लैक्स, सपोज करो 30 लैक्स लगा रहा हूं, उसमें हर साल आएगा। इस पे जो मैं इंटरेस्ट दे रहा हूं इस पे सपोज करो 10% दे रहा हूं, है ना, 10% दे रहा हूं। तो अब इसको net present value, net present value निकालना होगा, तो क्या करेंगे हम लोग P V I F A निकालेंगे। ए क्योंकि सीक्वेंस में कितने पे निकालेंगे, कितने पे निकालेंगे, पे आउट कितना आ रहा है सेवन लैक्स, सेवन लैक्स, और कितने टर्म के लिए आ रहा है 10 इयर्स, 10%। पीवीएफ निकालेंगे, इसका निकालेंगे। तो आप अगर पहले पीवी, पीवीआईएफए निकालिएगा किसका, 10% 10 इयर्स, यानी कि 1.1 ऐसे निकालेंगे ना, 1.1 टू द पावर 1, 1.21 टू द पावर 2, ऐसे ऐसा करके हम लोग आगे बढ़ेंगे, ये आगे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहले हम समझने के लिए बता दिया कि इवन दो ये तो चला गया, instead it's shown as a receivable which represent the net investment. Clear? In the lease, the value is essentially the present value of the lease rental expected to be received from the lease. ये present value है, ठीक है। ये present value की लिखना कि अभी कितना आ रहा है, हमको फ्यूचर वैल्यू नहीं लिखना है, प्रेजेंट वैल्यू लिखना है कि इसका प्रेजेंट वैल्यू कितना है। The discount rate used to compute the present value, ये डिस्काउंट रेट जो मैंने बोला अभी कि seven lakhs, seven lakhs divided by क्या होगा, डिवाइडेड बाय आर वन, Seven lakhs divided by one plus R to the power T. अब वो जितने साल के लिए वो आपका डिस्काउंटेड रेट में निकालना है। ये समझने के लिए आगे बताते हैं हम लोग। अब सपोज करो कि in the book of lessor, अगर लेसर के बुक में हम लोग एक क्वेश्चन बनाते हैं, ठीक है, in the book of lessor, ये समझो ABC limited purchase an equipment of 10 lakhs, कितना लिया है? 10 लैक्स का, ठीक है, एंड लीज इट तो एक्स वाई जेड, ठीक है, for a period of 10 years. एक सेकंड रुको मुझे, ये मैं एक चीज पूछना चाह रहा हूं आपसे, उसके बाद फिर मैं ये दिखाऊंगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ABC Limited purchase an equipment for 10 lakhs, ये 100 lakhs and lease is to XYZ for a period of 10 years. The initial cost incurred by ABC in negotiating and arranging is 6 lakh. Lease rental is 18 lakhs per year. The useful life of the machine is 10 years. 10 years, ठीक है? And the re-, re-, residual value of the equipment is nil. कोई भी इसका resale value, scrap value, value और residual value कुछ भी नहीं है इसका, nil है। No initial payment is involved. The interest rate implicit in the rate is 10%. How this lease will be treated in the book of ABC, मतलब लेसर, ठीक है। देखो इसको अगर ये क्वेश्चन है, सबसे पहले तो क्या है, the present value of the lease rental is 18 lakhs. क्यों? कि वो बोल रहा है कि 18 लैक्स रेंटल है, कितने साल के लिए? अगले 10 साल के लिए, मतलब 18 लैक्स है। हमारे पास क्या क्या दिया हुआ है? हमारे पास कैश फ्लो दिया हुआ है कितना? 10 लैक्स, ठीक है, फॉर 10 इयर्स। तो अगर पीवी कैलकुलेटर है, पीवीआईएफ, किसी के पास कैलकुलेटर है अभी? कैलकुलेटर है किसी के पास? यस और नो? किसके पास है?
कोई तो बोलो बाबा, कैलकुलेटर है आप लोगों के पास? यस और नो निकाल पाओगे? देखा आप सो गए सारे? अरे सो गए क्या? हेमंत ज्यादा बोल दिया हेमंत इसलिए सो गए। हार्दिक कोई नहीं है क्या? अच्छा कोई नहीं, चलो ठीक है। देखो the present value of the lease rental is 18 lakhs, ठीक है। अच्छा कैलकुलेट नहीं करना, मैं ऐसे ही बता देता हूँ, ठीक है ना। और यूजफुल लाइफ कितना है? 10 इयर्स। तो जब आप पीवीआईएफ निकालोगे 10%, 10%, 10 इयर्स, तो आपका कितना आएगा? 10% 10 इयर्स पे आएगा 6.145, ये इतना आएगा। इसको आप क्या करो, 6.145, इसको ये जो पीवीएफ आया इसको आप मल्टीप्लाई कर दो 18 लाख से, 18 लाख से, ठीक है। तो जब 18 लाख से आपका ये आएगा तो ये टोटल आपका कितना आ जाएगा? 110 लाख पॉइंट सिक्स वन, ये इतना आ जाएगा। यही पूछ रहा है ना, यही पूछ रहा है ना वो, सही है, सही है, ये बता दो, सही है। वेकअप, कौन कौन सोया हुआ है? अच्छा हेमंत, यस सर, बोलो बाबा, खाना वाना बना रहे हो क्या?
तो ये 6.145 कैसे आप कैलकुलेट बताइए ना सर।
खाना वाना बना रहे क्या? क्या?
Six, 6.145 PVIF.
वाह वाह वाह, तो आप सोए हुए थे क्या? उतने देर से मैं पूछ रहा हूँ, बोल रहा हूँ, आप लोग सोए हुए थे क्या?
नहीं सर।
हाँ, मैं उतने देर से बोल रहा हेमंत मेरे करण अर्जुन आएँगे, मेरे करण अर्जुन आएँगे, करण अर्जुन आ ही नहीं रहे। देखो पहले क्वेश्चन पहले समझो, ठीक है। क्वेश्चन में क्वेश्चन क्लियर है?
Yes sir.
क्वेश्चन क्लियर है? आपको निकालना क्या है कि यहाँ पे पूछ रहा है कि एबीसीडी, मान लेते ABC purchase an equipment for rupees 100 lakhs and lease it to X Y Z, X Y Z को इसने लीज पे दिया for a period of 10 years. The initial cost incurred by ABC Limited in negotiating and arranging the lease is 6 lakh. Lease rental is 18 lakh per year. The useful life of the machine is 10 years and residual value of the equipment is nil. कुछ भी नहीं है।
No initial payment is involved. The interest rate implicit in the lease is 10%. How this lease will be treated in the book of ABC? कहाँ जाएगा ये, कैसे एंट्री होगा इसका? तो सबसे पहले तो आप जब भी ये, ये 18 लैक्स है तो आप इस 18 लैक्स को, ये टोटल जो वैल्यू है आप क्या करेंगे, रिसीवेबल वैल्यू दिखाएँगे आप इसको, बताया था रिसीवेबल दिखाएँगे बैलेंस शीट पे। तो आपने कितना किया है, आपने ये 100 लाख के एसेट्स है, 100 लाख के एसेट्स है ना, 100 लाख के एसेट्स है for a period of 10 years, 18 lakhs per year, उससे क्या आ रहा है आपका कैश फ्लो आ रहा है, आ रहा है। अब क्या है कि सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालना है। 18 लाख का प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा, जो कैश फ्लो आ रहा है प्रेजेंट वैल्यू, उसका 18 लाख का प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा। तो प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए हम लोग कौन सा फार्मूला यूज करते हैं, पीवीआईएफ है। कैलकुलेटर है हेमंत आपके पास अभी? हेमंत, हार्दिक,
सर है ना कैलकुलेटर।
कैलकुलेटर में जब मैंने बोला था ना पीवीआईएफ निकालने के लिए, तो 10 इयर्स का 10% से जब आप निकालोगे तो आपका कितना आएगा, 61145 आएगा।
Six point one four five.
अब जब ये 6145 आ गया, कैश फ्लो कितना आ रहा है, 18 लैक्स, इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो प्रेजेंट वैल्यू आपका निकल गया, जो पैसा आपको 10 साल के बाद मिलेगा, 10 साल तक मिलेगा 18 लैक्स, 10 साल तक, मतलब एक 180 लैक्स आपको मिलेगा अगले 10 साल तक। मतलब 10 साल में टोटल आप कितना आ जाएगा इनकमिंग आपका 180 लैक्स, बट उसका जो प्रेजेंट वैल्यू आज के डेट में उसको ही बुक के एंट्री करना है, बुक में तो वही जाएगा। तो उस वाले बुक के एंट्री करोगे तो यहाँ पे 110.61 लाख आएगा। ये आपके बुक में भी दिया हुआ है, बुक देखा है आपने? किसी ने बुक देखा है? ये क्वेश्चन देखा है?
नहीं सर।
नहीं देखा है? किसी के पास बुक है अभी? किसी के पास भी बुक है?
Yes sir.
ओपन करो, जिसके पास बुक है ये वाला पेज ओपन करो, ये क्वेश्चन निकालो।
Page number 505, very good Ramesh, निकल गया, ठीक है। अब ये क्वेश्चन में जब आपने देखोगे, ठीक है, जिसने निकाला क्या वो बात कर सकता है मुझसे? जिस किसी ने भी, रमेश क्या आप, can you talk, talk to me? Hemant, कोई भी जिसने बुक खोला है अभी वो बात कर सकता है मुझसे, क्योंकि मैं क्वेश्चन पूछूँगा उससे, उस बुक से,
हाँ सर पूछिए।
ठीक है। हार्दिक, देखिए हार्दिक, आपके पास ये क्वेश्चन दिख रहा है, है ना?
हम्म।
अब इस क्वेश्चन में देखिए कि इस क्वेश्चन में उसमें सोल्यूशन भी दिया हुआ है, सेम दिया हुआ है कि पीबीआईएफ से निकालेंगे 10%, 6.145 आएगा, 18 लैक्स आएगा और आंसर आएगा 110.61 लैक्स। ये आपके बुक वैल्यू में जाएगा किसके? एबीसीडी के, एबीसी के लिमिटेड में ये लिखा हुआ है,
यस।
है ना? ये क्वेश्चंस का सोल्यूशन बुक में गलत दिया हुआ है।
यस सर।
ये क्वेश्चन का जो सोल्यूशन है बुक में गलत, बुक में बहुत सारी गलतियाँ हैं, बुक पे मत जाओ, don't go by the book because book is the full of errors, ठीक है ना? अब देखो इसमें एरर क्या है, कोई बता सकता है इसमें एरर क्या है? मैं मान जाऊँगा कि वो मेरा दम सही का बंदा है पढ़ने वाला। एरर क्या है? ये क्वेश्चन देख करके, ये सोल्यूशन देख के कोई बोल सकता है कि इसमें एरर क्या है? मैंने जो अभी सॉल्व किया उसमें कोई एरर है? कोई भी? देखो क्या एरर है इसमें। इसमें ये वाले पार्ट को इन्होंने कंसीडर नहीं किया है। ये वाला कहाँ गया फिगर? 6 लाख, जो 6 लाख खर्च हुआ है निगोशिएटिंग में, अरेंजिंग में, पेपर में, पेपर वर्क में, वो 6 लाख वो कहाँ गया? वो तो कहीं मेंशन नहीं है इसमें। ये आपने पीवीआईएफ निकाल लिया 10 इयर्स का 10% पे 6.145 आ गया, 18 लैक्स आपका, ये 18 लैक्स आपका कैश फ्लो आ रहा है, बस आपने निकाल दिया, आपने इसको इंक्लूड तो किया ही नहीं। इस, ये तो वन टाइम पेमेंट है, तो फिर आप यहाँ पे प्लस करेंगे, प्लस 6 लैक्स, तब यहाँ पे आंसर आना चाहिए 116.61 लाख, ये आपका आंसर होगा, ना कि 110 आएगा। अब आपको हम दिखाते हैं, देखो यही मैंने आप लोगों के लिए एक छुपाया था। इनिशियल कॉस्ट तो आपने कंसीडर तो किया ही नहीं। क्लियर, समझ में आया? चलिए,
हेलो
हाँ,
सर, हम वन वन टेन ऐसे रिसीवेबल दिखाएँगे एसेट में, और ये सिक्स लाख का हम एक्सपेंस में नहीं दिखा सकते क्या?
क्यों एक्सपेंस में नहीं दिखाएँगे आप? ये आपका ये टोटल जो आपका जो कॉस्ट है रिसीवेबल उसमें आप दिखाएँगे। आप एबीसीडी के जो टोटल है वो आप इसमें दिखाएँगे ना, ये आप किसमें दिखाएँगे? आप बैलेंस शीट में दिखाएँगे एसेट साइड्स और लायबिलिटी साइड्स। अगर आप, आप तो लेसर हैं, ठीक है ना, आप लेसर है तो आप बैलेंस शीट में दिखाएँगे ना, रिसीवेबल अमाउंट दिखाएँगे ना, और उसके बाद नेट इन्वेस्टमेंट अमाउंट दिखाएँगे कि इन्वेस्ट इतना किया है, टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना है आपका। आपका आप ऐसे समझो कि आपको 18 लाख हर साल आ रहा है अगले 10 साल के लिए, 18 into ten, eighteen lakhs you are getting on a year wise for the next 10 years, तो 180 लैक्स आपको मिलेगा। यही बोल रहा है ना। तो इस पे बोल रहा है कि बुक वैल्यू में आप कैसे लिखोगे, तो बुक वैल्यू में तो आप फ्यूचर वैल्यू का तो लिखोगे नहीं, आप तो लिखोगे प्रेजेंट वैल्यू का। तो प्रेजेंट वैल्यू इसका आप निकालोगे तो यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट तो दिया हुआ है ना, यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है, यूजफुल लाइफ दिया हुआ है आपका टेन, टेन ईयर्स। तो आप क्या करोगे यहाँ से, जब ये अगले सिस्टमैटिक है, देखो यहाँ पे आपको 18 लैक्स मिला, फिर यहाँ पे 18 लैक्स मिला, ये 10 इयर्स तक आपको 18 लैक्स मिला। पहले साल मिला 18, दूसरे साल 18, तीसरे साल भी 18, 18, 18, 18, 18, 18, 18 मिला। ये जो पैसा है ये तो आपको तीसरे साल मिलेगा। आज के डेट में उसका वैल्यू क्या लिखेंगे, तो हम लोग प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे ना, प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे। तो प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे क्या, ये कैश फ्लो है, फ्यूचर कैश फ्लो है। तो फ्यूचर कैश फ्लो को आप कैसे निकालोगे? फ्यूचर कैश फ्लो का मतलब ये हो गया कि आप 18 लैक्स divided by one plus R to the power one plus eighteen lakhs divided by one plus R to the power square, फिर plus eighteen lakhs divided by one plus R three and dot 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 eighteen lakhs divided by one plus R to the power ten. ऐसे ही ना निकालोगे इसका। अब ये जब टोटल आप जब काउंट करोगे, ये टोटल जब आप डिस्काउंटेड रेट में निकालोगे तो टोटल आपका जो अमाउंट आएगा वो आएगा one hundred ten point six one lakhs, ये इतना आएगा जब करोगे। या तो आप इस मेथड से कैलकुलेट कर लो, या फिर आप यहाँ पे P B I F A लगा लो, इससे कैलकुलेट करोगे तो आपका क्या आएगा, सिक्स पॉइंट वन फोर फाइव आएगा, इंटू एटीन कर दो, सेम वैल्यू आ जाएगा। अब क्या है कि यहाँ पे ये भी कॉस्ट है, ये बुक में कंसीडर नहीं किया है, गलत है, सोल्यूशन गलत है बुक का, तो ये बुक में ना कंसीडर सिक्स लैक्स नहीं किया है, तो आपको क्योंकि इनिशियल कॉस्ट है, इसको अब यहाँ पे प्लस सिक्स लैक्स आपको ऐड करना पड़ेगा। अब जब यहाँ आप सिक्स लाख ऐड करोगे तो one hundred sixteen, one hundred sixteen point six one lakh total आ जाएगा। ये इसके बुक वैल्यू में लिखा जाएगा। किसके?
तो मतलब
क्लियर?
तो मतलब मैं यहाँ पे छह लाख रुपया भी रिकवर करने वाला हूँ सामने से।
हाँ, वो तो आप, आप इंक्लूड करेंगे, रिकवर करेंगे, आप डालेंगे ना उसको कि भाई सिक्स लाख एक्स्ट्रा मेरा लगा है किसमें, ये निगोशिएटिंग में और इसमें भी तो लगा है ना, तो कॉस्ट है आपका ना। अगर कोई मशीन आप खरीद रहे हैं, इंस्टॉल करा रहे हैं, उसको आपको ट्रांसपोर्टेशन में इंस्टॉलेशन कॉस्ट लगेगा, तो मशीन का टोटल कॉस्ट तो आप उसमें ऐड करोगे ना।
तो उसमें हम्म हम्म। नहीं लेकिन सर आप मेरे को क्लियर है सर, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं हो सकता कि 110 में वो छह लाख रुपया तो उसको फोर लाख रुपए का तो वैसे भी प्रॉफिट हो रहा है ना वहाँ पे।
क्लियर यहां तक? क्या प्रॉफिट हो रहा?
मतलब सर ऐसे नॉर्मली मैं सोच रहा था कि आप अगर इसको 110 रुपये उसका प्रेजेंट वैल्यू हो रहा है तो उसका total investment will be hundred plus छः इनिशियल कॉस्ट भी, तो, तो फिर फोर लाख रुपीज का उसका प्रेजेंट वैल्यू पे तो प्रॉफिट हो रहा है।
हम्म, देखो ये वन एट्टी लैक्स उसको मिलेगा, ये इसका प्रेजेंट वैल्यू प्लस सिक्स लैक्स, यानी one hundred sixty, one hundred eighty six lakhs का प्रेजेंट वैल्यू है, क्योंकि इसको एट्टी लैक्स हर साल मिल रहा है दस साल के लिए।
तो टेन इयर्स में उसको कितना मिलेगा?
ओके सर।
वन एट्टी लैक्स प्लस जो ये सिक्स लैक्स है, वन एट्टी लैक्स, ये प्लस हमेशा प्लस रहेगा क्योंकि वो डिस्काउंटेड रेट में नहीं जाएगा। आपका हर साल एटीन लैक्स मिल रहा है, ये हर साल आपको एटीन लैक्स एटीन लैक्स मिल रहा है अगले दस साल तक। तो आप डिस्काउंटेड रेट आज का प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकालेंगे? रेट ऑफ इंटरेस्ट जब डाल देंगे यहाँ पे, इसको आप क्या करेंगे, वन पॉइंट वन करेंगे, यहाँ पे वन पॉइंट वन करेंगे, वन पॉइंट वन करेंगे, डॉट डॉट, तो इसको आप कैलकुलेट।
सर कैलकुलेशन समझ गया मेरे को, कैलकुलेशन में नहीं है डाउट। मेरे को सिर्फ ये पूछना था कि यहाँ पे इन लोग ने कॉस्ट आपने यहाँ पे वन वन सिक्स लिखा है, तो वो सोल्यूशन पे क्यों नहीं लिखा था?
हम्म हम्म
क्योंकि मैं सोच रहा था कि अगर वन वन टेन ही उसका रिसीवेबल रहेगा ए- आगे जाके, क्योंकि उसका ऑलरेडी।
आपके क्वेश्चन फिर से आप बोले।
सो ये what I am thinking, आपने जो बोला ना कि सॉल्यूशन गलत दिया है बुक में, तो वो रिसीवेबल है राइट?
हम्म हम्म
तो मेरा मेरा टोटल रिसीवेबल भाई वन वन सिक्स होगा फ्यूचर में जाके।
हम्म
तो ऐसे ऐसे तो मैं सोचूंगा कि क्यों आपको मैं ज्यादा दूं पैसा, मतलब आप उसको ऐड क्यों कर रहे हो वापस से, आपको वैसे ही अभी क्या प्रॉफिट हो रहा है।
हम्म तो ये तो मेरे, अच्छा एक बात बताओ कि ये जो सिक्स लैक्स है, ये ये आप इसको कहाँ लिखोगे? ये भी तो आपका लगा है, ये पैसा कहाँ लिखोगे आप?
तो मैं इसलिए बोला था कि वो अगर मैं उसको एक्सपेंस में डाल सकता हूँ क्या मेरे?
एक्सपेंस में कैसे डालेंगे आप? कोई मशीनरी आप इंस्टॉल करते हैं, जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट होता है तो आप उसी के साथ डालते हैं। आप एक्सपेंस में किस वाले हेड में बुक करेंगे इसको?
ओके, मतलब ये इंस्टॉलेशन रहेगा तो फिर वो मेरे बुक में ही, यस, तो एसेट में ही ऐड हो जाएगा, यस।
तो इंस्टॉलेशन है तो मेरा तो निगोशिएटिंग है, अरेंजिंग है, हाँ
ओके, तो फिर एसेट में ही ऐड हो जाएगा बरोबर।
एसेट्स में ही ऐड होगा ना वो।
ठीक है, तो फिर बरोबर है सर, तो फिर one one six.
Clear?
Okay sir.
चलिए अब एक बात बताइए कि लेसर के बुक में तो हम लोगों ने देख लिया, इस वाले पार्ट को लेसी के बुक में क्या होगा, ठीक है ना? ये लेसी के बुक में ये क्या होगा? अब ये लेसी के बुक में यही एंट्री क्या होगा, ये आपके बुक में नहीं दिया हुआ है। आखिर ये एंट्री तो मैंने लेसर के बुक में देख लिया, अगर यही एंट्री लेसी के बुक में जो पैसा दे रहा है उसके बुक में एंट्री क्या होगा? तो देखो, each annual payment is eighteen lakhs would be split into reducing the lease liability and interest expenses, दो पार्ट में, प्रिंसिपल एंड एक्सपेंस में, इंटरेस्ट में। At the start the interest portion will be higher, जो मैंने आपको ये बताया था, ठीक है। And the time progress the principal portion of the payment will increase. अब क्या करेंगे हम उसको, डेबिट इंटरेस्ट एक्सपेंसेस, जो टेन परसेंट ओपनिंग लीज लायबिलिटी है वो आप डेबिट डेबिट करेंगे किसको, दो हेड बनाएंगे आप, एक एक को क्रेडिट करेंगे और दो डेबिट करेंगे। किसको किसको, एक करेंगे आप डेबिट इंटरेस्ट एक्सपेंस को, क्योंकि आप इंटरेस्ट दे रहे हैं एज ए लीजी, तो आप इंटरेस्ट कर रहे, इंटरेस्ट दे रहे हैं। दूसरा आप हेड क्या है आपका, लीज लायबिलिटी, जो आपका R O U balance sheet में दिखाएगा, लायबिलिटीज में लीज लायबिलिटी दिखाएगा, तो उस हेड को आप एल एल लीज लायबिलिटीज को दिखाएंगे। क्रेडिट किसको करेंगे, क्रेडिट करेंगे बैंक अकाउंट को या कैश को, जैसे आप दे रहे हैं बैंक या कैश।
इसको आप करेंगे अकाउंटिंग एंट्री। अब आइए, since the useful life of the machine is 10 years and there is a no residual value, the right of use of asset would be depreciated straight, straight line over 10 years. ठीक है, debit depreciation expenses, credit accumulated depreciation. ये आपके बुक में नहीं दिया है, सिर्फ समझने के लिए, क्वेश्चन में भी नहीं आएगा। At least you should understand कि when there is a one entry of lessor, you should understand and you कि what is the another entry and what is the entry of other side as a lessee. ठीक है, तो credit accumulated depreciation right of use ये इतना आ जाएगा। और दिस एंट्री आप सिर्फ इतना याद रखो, ये इससे ज्यादा मत दिमाग लगाओ कि जब कभी भी होगा तो उसका दो अकाउंट डेबिट होगा, एक इंटरेस्ट वाला, एक एलएल वाला, लीज लायबिलिटीज वाला। ठीक है, next lease financial decision, the implication of 116। When you buy an asset with the borrowed fund, you own the assets. ठीक है, this means you can claim the depreciation. जब आप खरीदते हो तो डिप्रिसिएशन ले लेते हो, बोल चुके हैं, ठीक है ना, which can reduce your taxable income, ये तो मैंने अभी बताया था आपको। On the other hand, if you lease the assets, you typically cannot claim the depreciation since you don't own it. However, lease payment can often be expensed. अब क्या है कि जब आपने लीज पे लिया, देखो यहाँ हार्दिक है, यहाँ हेमंत है, ठीक है, हार्दिक यहाँ पे डिप्रिसिएशन ले सकता है, क्लेम कर सकता है। देखो ये हार्दिक डिप्रिसिएशन क्लेम कर सकता है, हेमंत कर सकता है क्या? हेमंत डिप्रिसिएशन क्लेम कर सकता है? नहीं, क्योंकि वो ओनर तो है नहीं।
नहीं।
तो ये क्या करेंगे, ये भाई साहब जो ईएमआई दे रहे हैं ना, जो सेवन लाख दे रहे हैं पर ईयर, ये जाएगा इनका एक्सपेंसेस में, ये जाएगा एक्सपेंसेस में इनका।
However, the lease payment can often be expensed, ठीक है, providing a lease rental tax shield. अच्छा, इसमें एक सरकार ने क्या किया, जो सेवन लाख थे इन, इन्हों को, इनको भाई साहब को कितना मिलेगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट, जितना भी डिप्रिसिएशन है उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट। मान लेते हैं स्ट्रेट लाइन मेथड है, पचास लाख का कोई प्रोडक्ट है, दस साल के लिए है यूजफुल लाइफ, तो अगर टेन परसेंट डिप्रिशिएट कर रहा है तो अगले पांच पांच ऐसे करके स्ट्रेट लाइन है तो फाइव लाख डिप्रिसिएशन मिला, इसका ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होगा, इसका ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या होगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ये इतना बारह हजार, फाइव लाख का ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होगा, वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड इतना होगा ना, तो ये डिप्रिसिएशन मिल जाएगा। अब ये भाई साहब को क्या मिलेगा, यहाँ सेवन लाख मैंने तो एक्सपेंस में जा रहा है लेजी को, मतलब हेमंत को, तो हेमंत यहाँ पे लीज रेंटल टैक्स शील्ड में इनका जाएगा, इनका सेवन लाख में पॉइंट ट्वेंटी फाइव आप टैक्स रिलीफ मिल जाएगा, ठीक है। Ownership also means you will be benefit from the residual scrap value of the assets at the end of the its useful life. Sometime you forfeit when lease leasing, मतलब जब आप लीजिंग हो जाता है, खत्म हो जाता है, तो उसके बाद फॉरफिटिंग हम लोग बढ़ा दिए हैं कि उसके बाद क्या करते हैं आप। अब आ जाइए कि method to compare the two options. ये जो ऑप्शन मैंने बताया इसको हम लोग नेट प्रेजेंट वैल्यू से कंपेयर, सपोज करो कि आपको एक इक्विपमेंट खरीदना है, ठीक है, आपने एक इक्विपमेंट खरीदा, तो आप ये सोच रहे हो कि हेमंत के पास जो एसेट्स है वो फिफ्टी लैक्स है, अब हार्दिक के पास जो एसेट्स है वो फिफ्टी लैक्स का है। हेमंत के पास ऑप्शन है कि करूं क्या मैं, अगर मैं देखूं कि ये अगले सेवन लैक्स कर करके मैं दे रहा हूं तो क्या मैं इसको लेना चाहिए, फ्रूटफुल है, या फिर पूरा पैसा देके खरीद लें या लीज पे लूं। तो हेमंत क्या करेंगे, हेमंत पहले वो जो कैश फ्लो आ रहा है हर साल का और जितने भी एक्स्ट्रा जो उसमें कॉस्ट इनकर्ड हुआ है उसको जोड़ कर करके कैलकुलेट करके वो कैल ये करेंगे कि इसमें मुझे टैक्स कितना मिला और कितना बेनिफिट हो रहा है, तो अगले दस साल तक मैं कितना पैसा दे रहा हूँ, अभी खरीदना ज्यादा अच्छा रहेगा कि इसको लीज पे लेना ज्यादा अच्छा रहेगा। तो वैसे वाले चीजों के लिए हमारे पास तीन मेथड है। एक है एनपीवी, आप नेट प्रेजेंट वैल्यू से आप निकाल सकते हैं। दूसरा, दूसरा आपके पास इक्वेटेड अमाउंट करके आप कर सकते हैं कि इक्वल अमाउंट आप जितना ईएमआई दे रहे हैं जोड़ लिया, जैसे वन एट्टी लैक्स आपने दे दिया और अभी लेंगे तो हंड्रेड लैक्स लग रहा है, एक ऑप्शन वो है। और दूसरा है internal IRR method, internal rate of return method से भी निकाल सकते हैं। ये जो आईआरआर है ये ट्रायल एंड एरर मेथड है, इसमें आर का वैल्यू आपको निकालना पड़ता है।
आर का वैल्यू आप ऐसे निकाल नहीं सकते हैं। चलिए इस पे क्वेश्चन देखते हैं, बाकी आप एक क्वेश्चन बनाइएगा। देखिए मैंने कहा, क्या कहा, दो है, एक एनपीवी है मेथड जो हम लोगों ने निकाला था, दूसरा है internal rate of, uh, return method है, इससे निकालते हैं हम लोग, और तीसरा है equated equivalent loan amount method. इसमें आप कंपेयर करते हैं, जैसे 50 लैक्स है, मान लेते हैं वो 100 वाले केस में था, 100 लैक्स का, और 18 लैक्स दे रहे हैं अगले 10 इयर्स तक, तो टोटल मेरा कितना जा रहा है, 18 लैक्स प्लस 6 लैक्स, टोटल 186 लैक्स जाएगा 10 इयर्स के बाद। तो क्या ये 10 साल में 86 लाख देना एक्स्ट्रा ज्यादा अच्छा है कि अभी दे करके खरीद लिया जाए? तो ये करते हैं हम लोग इससे, इक्विवेलेंट लोन अमाउंट से। ये दोनों में एनपीवी जुड़ा रहता है, ये दोनों का कंपेयर आप एनपीवी से ही करते हैं। इसमें टैक्स वैक्स का आप कंसीडर नहीं करते हैं, आप डायरेक्ट आपने क्विट किया कि ये इतना दे रहे हैं, इसका अभी प्रेजेंट वैल्यू प्लस 6 मान लेते हैं 116 लैक्स है इसका प्रेजेंट वैल्यू, तो क्या अभी ले लूं, ये अभी ले लूं इस मेथड से। चलिए इस पे देखते हैं क्वेश्चन। देखो, ABCD Limited is evaluating whether the lease or buy a piece of equipment. Here are the details. Cost of the equipment is 20 lakhs, useful life 5 years. Depreciation method straight line, scrap value after useful life is 1 lakh. Cost of borrowing 13.33% equivalent to the post tax interest of 13.33 into 0.75, मतलब अगर पोस्ट टैक्स इंटरेस्ट भी जोड़ दें तो ओवरऑल 10% आ रहा है, ठीक है। अब लीज रेंटल है जो एट, एट लैक्स है पर ईयर, टैक्स रेट है 25%। इसमें अजम्पशन है, कुछ अज्यूम किया हुआ है। अजम्पशन क्या है कि ABC Limited chooses to treat this lease as a one for which the underlying asset is of the low value. Therefore, the provision of the Indian Accounting Standard 116 will not be applicable. Imply that it will not be benefit from depreciation in case of lease. ठीक है? Based on this above determination, determine the cash flow NPV for ABCD in case of both leasing and buying the equipment. Which option is more beneficial? खरीदूं या लीज पे ले लूं? इसको आप स्क्रीनशॉट मारिए।
मान लिया सारे लोग, फास्ट हो गया, डन लिखो। यस, एक बार ग्रुप में भेज देना, भेज करके डन बोलो, एक बार ग्रुप में भेज करके डन बोलो। ये स्क्रीनशॉट मार लो आप, डन, वेरी गुड। आ, अब एक काम करो, ये क्वेश्चन दिया है, इससे थ्री क्वेश्चन है बुक में आपके, तीन क्वेश्चन है, तीनों मेथड से आपको बनाया गया है, ये तीनों मेथड से, ठीक है। ये मैं अभी दिखाऊंगा नहीं आपको, इसलिए नहीं दिखाऊंगा, मैं चाहता हूं आपको ये बना करके लाओ, तो उसके बाद फिर इसको बताते हैं। एक चीज मैं बता देता हूं, चलो बुक में जो है ना एक चीज मैं बता देता हूं, वो थोड़ा समझने में आसानी हो जाएगी, बाकी का बनाना। देखो ये ऐसा एक ये मिलेगा, इसको समझने में प्रॉब्लम होगा। इसमें समझने में क्या प्रॉब्लम होगा, जब आप क्वेश्चन पे जाओगे, यहाँ पे दो ऑप्शन है इस क्वेश्चन में, ये बाय करूं कि खरीदूं, ये बाय करूं कि लीज पे लूं, ये दो ऑप्शन है। इन दोनों ऑप्शन को इन्होंने दिया है। अगर बाय करते हो तो कॉस्ट ऑफ इक्विपमेंट ट्वेंटी लैक्स आपके पॉकेट से जाएगा, ठीक है, यानी टोटल कैश फ्लो जो है ट्वेंटी लैक्स आपके पॉकेट से जाएगा। और बदले में डिप्रिसिएशन अगर आप बाय करोगे तो हर साल स्ट्रेट लाइन मेथड है, तो हर साल आपका फोर फोर लैक्स कर करके चला जाएगा, यानी ट्वेंटी लैक्स है तो आपका अगले फाइव साल में इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा। ये तो आपको डिप्रिसिएशन अमाउंट मिलेगा फोर फोर लैक्स, ठीक है। अब अगर आप बाय नहीं खरीदते हो, लीज पे लेते हो, तो लॉस ऑफ डिप्रिसिएशन ये भी करना पड़ेगा कि आपको जो लॉस होगा, जो डिप्रिसिएशन अगर आप खरीदते हो, अगर मान लेते हैं यू आप you go for this option, this particular option, you are just planning to buy this assets, then you have a what option? You have to invest 20 lakhs plus ये 4 lakhs, 4 lakhs depreciation will be there, plus you will incur loss of tax every month because you have purchased the assets, then you will not be benefited with this particular tax shield. Minus one, minus one, minus one, and minus one. Again lease payment आपको देना नहीं है। ये आप, ये किसके लिए है? अगर आप लीज पे ले रहे हो, ये लीज वाले के लिए है। चलो, और टैक्स शील्ड पेमेंट ये लीज वाले के लिए है, ठीक है। लॉस ऑफ स्क्रैप वैल्यू ये, ये भी लीज वाले के लिए है। ये ऑप्शन ये ऑप्शन, ये ट्वेंटी लैक्स, ये ट्वेंटी लैक्स और ये ऑप्शन ये बाय वाले के लिए, बाकी सारे ये लीज ऑप्शन है, लीज के लिए। तो जैसे अगर एनपीवी के लिए इन्होंने कहा है कि एनपीवी से अगर निकालना है, पहला मेथड उन्होंने क्या कहा कि एनपीवी से आप निकालिए, इसको तीनों मेथड से निकालना है, तो एनपीवी से आप निकालेंगे तो सेम इसमें पहला कैश फ्लो कितना हो रहा है, कैश फ्लो कितना हो रहा है, लीज रेंटल कितना है, सेवन लैक्स है ना, सेवन लैक्स होगा, लीज लेवल एट लैक्स है। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे पहले ईयर के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ एट, यहाँ एट, यहाँ पे एट, यहाँ पे एट, यहाँ पे एट करेंगे, करेंगे कि नहीं करेंगे? हर साल निकालना है तो चलो ये बता दिया मैंने, इसको बना लो, बना करके फिर बताओ मुझे। स्क्रीनशॉट मार लिया, ये बनाना है, कल का टास्क है। जो भी छोड़ करके भाग रहा है वो कल उसको मैं छोड़ूँगा नहीं, कल सारे को बना के अगर समझ में आए तब भी और नहीं समझ में आए तब भी आपको इसको सॉल्व, सॉल्व करके मुझे कल, कल क्लास शुरू होने से पहले ये आपके ग्रुप में आ जाना चाहिए कि सर मैंने सॉल्व किया है, ठीक है। तो ये आपका टास्क है। उसके बाद दो क्वेश्चन है, वो मैं अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो मैं क्लास शुरू करने से पहले कल उसको बता दूँगा, ठीक है। और बताइए तो कैसा रहा आज का क्लास? जल्दी करो यार, लेट हो रहा है। Thanks हेमंत, आ गया ग्रुप में। हम्म, तो बताइए समझ में आया आज? हेमंत, हार्दिक, कुछ ज्यादा ही परचेस, सेल परचेस हो गया क्या आप लोगों का? विवेक, बताओ कैसा रहा क्लास? फास्ट ग्रुप में लिख दो ना, व्हाट्सएप पे लिख दो कैसा रहा क्लास। नहीं करते हो या तो मोटिवेट ही नहीं होता हूँ मैं, कि लगता है कि मैंने आज पढ़ाया तो कुछ समझ ही भी नहीं आया किसी को, तो लगता है कि छोड़ो हटाओ, इतना एफर्ट डालने के बाद भी आपको समझ में नहीं आया तो फिर दिक्कत है ना। ग्रुप, ग्रुप में लिखो ना कैसा रहा क्लास, एक बार लिख करके भेज दो मुझे ताकि पता तो चले समझ में आया कि नहीं किसी को भी। कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको लग रहा है ये समझ में आया, क्लियर था, या सिर्फ for the sake of sir is saying just right good sir good, ये आपको समझ में आया? लीज पर, लीज, uh, फाइनेंसिंग, इक्विपमेंट्स, ये समझ में आया आपको? क्लियर हुआ ये चैप्टर? अब पढ़ेंगे तो क्लियर होगा, क्लैरिटी मिल जाएगी।
थैंक्स थैंक्स, आहो भाग्य हमारे के कम से कम आप लिखे हार्दिक साहब। और बाकी लोगों के तो लग रहा है कि कुछ लिख ही नहीं रहे, पता ही नहीं चले। और कोई क्वेरी है तो बताओ, इसमें कुछ पूछना है तो बताओ। ये बनाना है, ये क्वेश्चन है, कल आप बना करके दिखाना। कोई प्रॉब्लम होगा तो पूछ लेना, मैं बता दूंगा। ठीक है, चलो, अगर कोई क्वेरी होगा तो पूछ लेना ग्रुप में। बंद कर रहा हूँ अब, ठीक है, okay, good night. Good night, good night Hardik, thank you.